नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं परीक्षा पैटर्न 2025 में बड़ा बदलाव, अब नहीं होगा पहले जैसा बोर्ड परीक्षा। स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज का ये वीडियो दोस्तों झारखंड बोर्ड परीक्षा 2025 देने वाले, ठीक है, सभी विद्यार्थी, चाहे दोस्तों वह क्लास एट में पढ़ते हो, नाइन में पढ़ते हो, टेन में पढ़ते हो या इलेवन में या फिर ट्वेल्व में, सभी के लिए दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट अब तक का दोस्तों बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है और मैं आपको नहीं भी पता तो मैं आपको बता देता हूं कि आपका जो exam pattern जो है वो पूरी तरह से बदल चुका है, चेंज हो चुका है, ठीक है। अगर आप क्लास नाइन के बच्चे हैं, टेन के बच्चे हैं, इलेवन के बच्चे हैं या फिर ट्वेल्व के बच्चे हैं, दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा। और यहाँ पर ट्वेल्थ में और इलेवेंथ में, ठीक है, आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों स्ट्रीम के विद्यार्थी के लिए भी अलग पैटर्न है और यहाँ पर नौवीं दसवीं के लिए भी अलग है, ठीक है। बदल गया है पूरी तरह से परीक्षा पैटर्न, अब अच्छे से समझ लो, ठीक है, यानी कि किस प्रकार से बदला है उसको मैं आपको बता देता हूँ, जिक्र करता हूँ, ताकि उसी आधार पर आप जो है बोर्ड परीक्षा 2025 का तैयारी आप अच्छी तरह से मन लगा करके कर सकें, ठीक है। और जितना सारा दोस्त उनको एक बार शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी पता चले कि परीक्षा पैटर्न क्या और अच्छी तरह से वो तैयारी कर सके, ठीक है। और चैनल पर दोस्तों पहली बार आए सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर बोर्ड एग्जाम 2025 में अच्छा तैयारी करवाना है और अच्छा नंबर लाना है तो, ठीक है। चलिए फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं और यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्लास नाइन्थ के विद्यार्थियों के लिए, ठीक है। अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ते हैं और बोर्ड एग्जाम 2025 देने जा रहे हैं, ठीक है, 25 एग्जाम जो बोर्ड एग्जाम 2025 आप देने जा रहे हैं, तो आपका परीक्षा पैटर्न क्या रहेगा उस पर मैं आपको बता देता हूं या फिर चर्चा करता हूं, ठीक है। तो देखिए जो भी क्लास नाइन्थ के विद्यार्थी हैं, ठीक है, और एग्जाम 2025 दे रहे हैं तो उनका जो exam pattern है, ठीक है, जो भी क्लास नाइन्थ के हैं तो यहाँ पर क्लास नाइन के विद्यार्थी कमेंट करते हैं कि सर एग्जाम जो होगा मेरा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों होगा, ठीक है, या फिर किस प्रकार से होगा आप बता दीजिए, ठीक है। तो देखिए अगर आप क्लास नाइन के विद्यार्थी हैं तो आपको दिक्कत नहीं लेना है, ठीक है। आपका केवल और केवल 2022 में, ठीक है, जो भी क्लास नाइन के विद्यार्थी 2022 में एग्जाम देते हैं उनका सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव एग्जाम हुआ था, ठीक है। लेकिन अब तक, अब जैसा ही 2024 आया, 25 आया या फिर 26 आएगा, 27 आएगा, तो जो भी क्लास नाइन के विद्यार्थी हैं उनका एग्जाम का जो पैटर्न होगा, ठीक है, याद कर लीजिए, सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू टाइप का होगा, जिसको हम लोग ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस कहते हैं। और इसका जो उत्तर है आपको ओएमआर सीट पर गोल गोल करके देना होगा, ठीक है।
जिस प्रकार से आप क्लास एट का एग्जाम दिए थे। तो यहाँ पर मैं क्लास नाइन का जो क्लियर कर दिया हूँ कि आपका जो एग्जाम केवल और केवल क्या होगा, तो ओ एम आर सीट पर होगा, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है, किसी प्रकार का सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं होगा, ठीक है। तो आप कमेंट मत कीजिएगा कि नाइन का एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा कि सब्जेक्टिव होगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्लास इलेवेंथ की ओर, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप क्लास इलेवेंथ के विद्यार्थी हैं, ठीक है, आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स, ठीक है, तीनों स्ट्रीम के विद्यार्थी हैं, तो आप वीडियो को अंत तक देखिए, ठीक है। और मैं आपको बता देता हूं कि आपका exam pattern किस प्रकार से रहने वाला है, ठीक है। तो देखिए आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स के जो विद्यार्थी हैं बोर्ड एग्जाम 2025 देने का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो इनका भी जो exam pattern होगा, ठीक है, ज़्यादा वीडियो को मैं लंबा नहीं करूंगा, डायरेक्ट मैं बता देता हूं कि जो भी क्लास इलेवन के विद्यार्थी है बोर्ड एग्जाम 2025 देने वाले हैं, तीनों स्ट्रीम के विद्यार्थी आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स के, तो आपका जो सिर्फ एग्जाम जो होगा वो ऑब्जेक्टिव बेस पर होगा, यानी जिसको हम लोग एमसीक्यू भी कहते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव बेस होगा जिसको हम लोग एमसीक्यू कहते हैं। इसका उत्तर आपको ओएमआर सीट पर देना होगा गोल गोल करके। प्रत्येक प्रश्न से आपको 40 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा और यहाँ पर पांच सब्जेक्ट का अवेलेबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्लास इलेवन का भी जो है तीनों स्ट्रीम का मैं यहाँ पर क्लियर कर दिया हूँ। फिर से ध्यान से कान खोलकर सुन लीजिए। एग्जाम जो केवल होगा ऑब्जेक्टिव टाइप लिया जाएगा, जिसका हम लोग एमसीक्यू भी कहते हैं, और उत्तर इसका ओएमआर सीट पर गोल गोल करके देना होगा, जिस प्रकार से आप क्लास नाइन का एग्जाम दिए थे 2023 में, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्लास टेंथ के विद्यार्थियों का, ठीक है। तो जो भी क्लास टेंथ के विद्यार्थी वीडियो को अभी देख रहे हैं तो उनका जो exam pattern है चेंज हो चुका है, पूरी तरह से चेंज हो चुका है, ठीक है, चेंज हो चुका है। exam pattern जो है पूरी तरह से चेंज हो चुका है, ठीक है। किस प्रकार का exam pattern है चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए दोस्तों अभी क्लास टेंथ का जो पेपर होगा, ठीक है, 2025 का जो पेपर होगा उसमें एमसीक्यू तो रहेगा, ठीक है, प्लस आपका सब्जेक्टिव भी रहेगा, ठीक है, एमसीक्यू भी रहेगा प्लस आपका सब्जेक्टिव भी रहेगा, लेकिन एमसीक्यू प्रश्नों की संख्या टोटल टोटल 20 होगा और सब्जेक्टिव प्रश्नों की संख्या संख्या की बात हम नहीं करेंगे, नंबर की बात करेंगे तो आपका 60 नंबर का होगा, ठीक है। और आपका जो है इंटरनल असेसमेंट या फिर प्रैक्टिकल का है, ठीक है, वो आपका कितना नंबर का होगा, तो आपका 20 नंबर का होगा, ठीक है। देखिए फिर से समझ लीजिएगा, ठीक है, अच्छी तरह से समझ ले, इसी आधार पर एग्जाम का तैयारी कीजिए। अगर आप क्लास टेंथ के विद्यार्थी बोर्ड एग्जाम 2025 देने का तैयारी या फिर देने जा रहे हैं, ठीक है, तो एग्जाम आपका जो दिया जाए कराया जाएगा एमसीक्यू के साथ साथ सब्जेक्टिव कराया जाएगा, जिसमें आपको 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, 60 नंबर का आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा और 20 नंबर का आपका इंटरनल असेसमेंट या फिर प्रैक्टिकल का नंबर दिया जाएगा, ठीक है। साइंस में जैसे होता है प्रैक्टिकल दिया जाता है, यानी कि जिस सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल होता है उसमें प्रैक्टिकल का नंबर दिया जाएगा, जिसमें इंटरनल असेसमेंट होता है उसमें इंटरनल असेसमेंट यानी कि आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर नंबर दिया जाएगा, ठीक है।
टोटल हो गया 100 नंबर का आपका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। पासिंग मार्क्स जो आपका होता है वो 33% ही होता है, ठीक है। आपको जो है 33% लाना होगा पूरा मिला करके 100 में से, ठीक है। तो यहाँ पर क्लास 10 के विद्यार्थी अच्छी तरह से आप समझ चुके हैं, देख लीजिए फिर से इसको स्क्रीनशॉट मार के आप रख लीजिए। और जब भी एग्जाम तैयारी करें, एग्जाम 2025 का तैयारी करने की सोचे तो इसी प्रकार से कीजिएगा। एमसीक्यू आपका बहुत ही कम है, सब्जेक्टिव आपका ज़्यादा है, तो आप सब्जेक्टिव ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात करते हैं class 12। तो class 12 में आप आ चुके हैं आप, ठीक है। तो class 12 के जो भी विद्यार्थी हैं इनका सबसे बड़ा झटका होने वाला है, ठीक है, सबसे बड़ा झटका इनको लगने वाला है, ठीक है। जो भी 12 के विद्यार्थी है बोर्ड एग्जाम 2025 का तैयारी कर रहे हैं, आर्ट्स के हैं, ठीक है, लिख देता हूँ साफ साफ, साइंस के हैं या फिर आप कॉमर्स के हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको साफ साफ बता देता हूँ कि अब पहले मैं आपको पासिंग चीज़ बता देता हूँ, ठीक है, कि अब आपका पहले जैसा एग्ज़ाम नहीं रहा, ठीक है। पहले जैसा आपका एग्ज़ाम इसलिए नहीं रहा क्योंकि अगर आपका जिस चीज़ का प्रैक्टिकल होता है, जो सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल होगा, ध्यान से सुन लीजिए, जो सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल लिया जाएगा, ठीक है, उसमें आपका पासिंग मार्क्स डिफरेंट होगा, अलग होगा। इस प्रकार से अलग होगा क्योंकि class 12 का जो प्रैक्टिकल जो लिया जाता है वो 30 नंबर का लिया जाता है और आपका जो थ्योरी जो पेपर होता है वो आपका 70 नंबर का होता है, ठीक है। टोटल मिलाकर के 100 नंबर का वन सब्जेक्ट का एग्जाम होता है। लेकिन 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 यहाँ पर बात यह है कि जो आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट होगा 30 नंबर का, जो आपका थ्योरी सब्जेक्ट होगा 70 नंबर का, जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप साइंस के विद्यार्थी हैं तो आपका केमिस्ट्री का और फिजिक्स का प्रैक्टिकल होता है, जिसमें 30 नंबर का एग्जाम पूछा जाएगा प्रैक्टिकल का और 70 नंबर का आपका थ्योरी पेपर होगा। अगर class 12 के आर्ट्स स्टूडेंट के विद्यार्थी हैं तो जियोग्राफी का आपका सब्जेक्ट है, आपका 30 नंबर का प्रैक्टिकल होगा और 70 नंबर का थ्योरी पेपर होगा। और यहाँ पर मैं साफ साफ बता देता हूँ कि प्रैक्टिकल और यहाँ पर थ्योरी, ठीक है, 30 नंबर और यहाँ पर 70 नंबर, और बाकी सब्जेक्ट का भी अभी बताएंगे, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। तो देखिए जो भी 30 नंबर का प्रैक्टिकल होगा इसमें दोस्तों आपको अलग पासिंग मार्क्स लाना है, ठीक है, अलग आपको पासिंग मार्क्स लाना है और इसमें आपको अलग पासिंग मार्क्स लाना है, ठीक है। आपको प्रैक्टिकल जो होगा इसका भी आपको 33% अलग से लाना है और थ्योरी जो पेपर होगा इसका भी आपको अलग से 33% लाना है। देखिए ज़्यादा जो बच्चा होता है, ठीक है, प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट में ही फेल होता है, ठीक है, प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट में ही फेल होता है। मैं यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को देखा हूँ जो केमिस्ट्री लिया है और आपका जियोग्राफिक लिया है और आपका फिजिक्स लिया है, तो उनका सबसे ज़्यादा क्रॉस जो है इन्हीं सब्जेक्ट में लगता है। प्रैक्टिकल में तो स्कूल से आपको किसी प्रकार से, ठीक है, 30 में से 25 नंबर 26 नंबर इस प्रकार से दिया जाता है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिकल में तो आप हर हालत में आपको पास कर दिया जाता है, लेकिन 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 आपका जो 70 नंबर का पेपर होता है इसमें आपको 23 नंबर लाना होता है, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे विद्यार्थी जो है तेईस नंबर भी नहीं ला पाते हैं और एक नंबर भी आपका कम आया, बाईस नंबर भी आपका कम आया तो आपको फेल कर दिया जाता है। एक सब्जेक्ट में फेल, एक नंबर के कारण फेल, तो पूरा रिजल्ट आपका फेल हो जाता है, ठीक है। और बाकी आपका जो सौ नंबर का जो पेपर होता है, ठीक है, जो भी हो गया, मैथ हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, ठीक है, सौ नंबर का, तो इसमें आप तो आराम से तैंतीस परसेंट ला सकते हैं। इसमें आपका बीस नंबर का इंटरनल असेसमेंट भी होता है और अस्सी नंबर का आपका थ्योरी, ठीक है। तो दोनों मिला के सौ नंबर का एग्जाम होता है जिसमें आपको तैंतीस परसेंट लाना होता है। इसमें तो बहुत सारे विद्यार्थी कभी भी फाइल नहीं होता है, मेन प्रैक्टिकल वाला में फाइल होता है। चलिए मेन मुद्दा पर आते हैं, परीक्षा पैटर्न किस प्रकार से रहने वाला है, ठीक है। सबसे ज़रूरी तो यही है, परीक्षा पैटर्न आधार पर एग्जाम नहीं तैयारी करेंगे तो क्या करेंगे, ठीक है। तो देखिए आप भी आप मैं आपको बता देता हूँ कि आपका एग्जाम जो पैटर्न है चेंज हो चुका है पूरी तरह से, ठीक है। एग्जाम में आपका तो एमसीक्यू पूछा जाएगा, ठीक है, साथ में आपका सब्जेक्टिव भी पूछा जाएगा, ठीक है। लेकिन जो एमसीक्यू होगा ये आपका ओएमआर सीट पर एग्जाम नहीं होगा, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो एग्जाम ओएमआर सीट पर नहीं होगा, एग्जाम में एमसीक्यू का संख्या आपका बीस रहेगा और सब्जेक्टिव का संख्या आपका जो है अस्सी नंबर का रहेगा, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, सॉरी सब्जेक्टिव हो गया आपका कितना साठ नंबर का, ठीक है। बाकी तो आपका बीस नंबर इंटरनल असेसमेंट। एक कौन वाला है तो जिसमें इंटरनल असेसमेंट वाला होता है, जो आपका पेपर अस्सी नंबर का होता है, ठीक है। और अगर आप प्रैक्टिकल वाला है तो आपका एमसीक्यू रहेगा टोटल पंद्रह, ठीक है, और यहाँ पर आपका जो सब्जेक्टिव हो जाएगा वो पचपन नंबर का हो जाएगा। और यहाँ पर अभी मैं आपको बात करता हूँ तो आपका इंटरनल असेसमेंट इसमें नहीं होता बल्कि प्रैक्टिकल होता है, तो प्रैक्टिकल में आपका तीस नंबर का होगा, ठीक है। तो देख लीजिए जिसमें आपका प्रैक्टिकल होता है कुछ इस प्रकार से लीजिएगा, पंद्रह नंबर का ऑब्जेक्टिव रहेगा, पचपन नंबर का सब्जेक्टिव रहेगा, तीस नंबर का प्रैक्टिकल रहेगा। जिसमें इंटरनल असेसमेंट होता है उसमें बीस नंबर का एमसीक्यू रहेगा, साठ नंबर का आपका सब्जेक्टिव रहेगा और बीस नंबर का आपका इंटरनल असेसमेंट होगा, जो कि एमसीक्यू आपका जो है ओएमआर सीट पर नहीं लिया जाएगा, ठीक है, जो कि आपका सब्जेक्टिव यानी कि उत्तर पुस्तिका पर ही लिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपका exam pattern है, इसको स्क्रीनशॉट मार कर रख लीजिए। आगे एग्जाम का तैयारी करेंगे 2025 का तो आप इसी आधार पर कर सकते हैं। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो भी class 12 के विद्यार्थी हैं, ठीक है, ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं जिनका भी इंग्लिश स्कोर, ठीक है, इंग्लिश स्कोर, ठीक है, ध्यान सुन लीजिए, और आपका इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है, ठीक है, ये दो सब्जेक्ट है और ये दोनों सब्जेक्ट में आप चाहते हैं कि सौ में सौ लाएँ, ठीक है, तो आपके लिए दोस्तों एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी है। अपॉर्चुनिटी यह है कि आपको मैं, ठीक है, यहाँ पर इंग्लिश कोर और आपका इकोनॉमिक्स के लिए एक क्लास लेकर आया हूँ, जिसका दोस्तों प्राइस मात्र केवल टू नाइन नाइन रुपये है और ये आपका वन ईयर के लिए, ठीक है, यानी ये एक साल के लिए है, ठीक है, आपको एक बार ही पे करना होगा। और इंग्लिश कोर और इकोनॉमिक्स में आपको सौ में सौ लाने की फुल गारंटी है। अगर दोस्तों आप क्लास में ज्वाइन होना चाहते हैं, ठीक है, सभी प्रकार का फैसिलिटी दिया जाएगा, तो इस नंबर पर आप संपर्क कीजिए। क्लास में दोस्तों ज्वाइन हो जाइए, मात्र टू नाइन नाइन रुपया पे कीजिए, एक बार ही पे कीजिए और पढ़ लीजिए। 2025 में आप दो सब्जेक्ट में सौ में सौ ला सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों सभी सब सभी चीज़ का जानकारी आपको दे दी है, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।